नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा एक ऐसे टॉपिक के बारे में, एक ऐसे मुद्दे के बारे में जो अमेरिका में संवैधानिक संकट ला सकता है, Constitutional Crisis ला सकता है। टेक्सास राज्य ने एक अबॉर्शन कानून पास किया है और उसे अमेरिका के Supreme Court ने अपहोल्ड किया है, यानी कि वो कानून अब लागू रहेगा। और इस Supreme Court के निर्णय के बाद अमेरिका के प्रेसिडेंट और अन्य कई नेता उसका विरोध कर चुके हैं और ये एक संवैधानिक संकट का रूप लेता जा रहा है। लेकिन ऐसा क्या है इस abortion law में? इस फैसले का भारत की जुडिशरी या जुरिस्प्रूडेंस से भी संबंध है, क्या रिलेशन है वो मैं आपको आगे इस lecture में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे इस आईडी पर जरूर फॉलो कीजिए, इससे आपको मेरी Special Classes के अपडेट्स मिल जाएंगे, उसका नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाएगा। रविवार को हम Special Classes करने वाले हैं, so be aware about that. इस lecture का पीडीएफ आपको pathfinder के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे पहले कमेंट में दिया गया है। 2 सितंबर को यूनाइटेड स्टेट्स की Supreme Court ने यह फैसला दिया कि टेक्सास राज्य के द्वारा पास किया गया अबॉर्शन कानून, जो कि काफ़ी कंजर्वेटिव है, बहुत ही रूढ़िवादी बताया जा रहा है, उसको रखा जाएगा, it will be upheld, और उसे स्ट्राइक डाउन नहीं किया। पूरी उम्मीद थी कि उसे कैंसिल कर दिया जाएगा, लेकिन Supreme Court ने उसे अपहोल्ड किया है। और ये जो Supreme Court का जजमेंट आया है यूनाइटेड स्टेट्स में, ये फाइव इज टू फोर था, यानी कि जो 9 जज की बेंच है उसमें 5 जजेस ने उसके फेवर में वोट किया और 4 ने अगेंस्ट। तो काफ़ी डिवाइसिव सा ये वोट है और अब ये कानून Supreme Court के द्वारा अपहोल्ड करने के बाद पूरी तरह से लागू किया जा सकता है टेक्सास राज्य में। तो अब शुरुआत में आपको थोड़ा सा अबॉर्शन के बारे में करके बता देता हूँ। अबॉर्शन यानी कि गर्भपात को लेकर कई दशकों से एक डिबेट चल रहा है। तो इसमें दो मेजर आर्ग्यूमेंट होते हैं। पहला ये कि गर्भपात कराना पूरी तरह से एक गर्भवती महिला का अधिकार है, it is the choice of the pregnant women, और ये उसके रिप्रोडक्टिव राइट्स का अधिकार है, यानी कि बच्चा पैदा करना है नहीं करना है, गर्भपात कराना है नहीं कराना है, ये पूरा डिसीजन माँ का होना चाहिए। इसमें किसी और का कोई इंटरफेरेंस ना हो, चाहे वो परिवार है, चाहे वो राज्य है, स्टेट है, गवर्नमेंट है, किसी का भी नहीं। डिबेट का दूसरा पहलू ये कहता है कि जो गर्भस्थ शिशु है, चाहे वो अपनी रक्षा खुद ना कर सके, लेकिन उसकी जान की रक्षा करना राज्य यानी कि स्टेट गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, और इसीलिए सरकार को ऐसे कानून बनाने चाहिए जिसमें गर्भवती महिला के पास सारे अधिकार ना हो गर्भपात कराने के, राज्य का हस्तक्षेप उसमें रहना चाहिए। 1973 में, आज से लगभग 50 साल पहले, यूनाइटेड स्टेट्स की Supreme Court में एक बहुत इंपॉर्टेंट केस का फैसला आया था, उसे रो वर्सेस वेड केस कहा जाता है। इसका नाम याद रख लेना, कभी ये डायरेक्टली पूछा जा सकता है UPSC प्रीलिम्स में भी। जी हाँ, अमेरिका का केस है पर फिर भी यहाँ पूछा जा सकता है। तो रो वर्सेस वेड जो है उसने अमेरिका में महिलाओं के अधिकार को तवज्जो दी थी कि जो भी गर्भपात होगा उसमें महिला का अधिकार होगा, महिला की जो राइट्स हैं उनको यहाँ पर प्रोमिनेंस दिया गया था। और यहाँ पर कुछ डेफिनेशंस बनाई गई थी कि कोई भी गर्भस्थ शिशु जीता जागता नहीं माना जाएगा, वायबिलिटी चेक करी जाएगी। वायबिलिटी का मतलब है कि क्या वो गर्भस्थ शिशु अगर आज माँ की कोख से बाहर निकाल लिया जाता है तो वो जीवित रह सकता है या नहीं। तो जिस दिन वो स्टेज आ जाएगी कि बच्चा बाहर सर्वाइव कर सकता है, उसे वायबिलिटी माना गया था और उस वायबिलिटी के आधार पर गर्भपात करना या ना करना निर्धारित किया जाएगा। तो ये बहुत ही हिस्टोरिक डिसीजन था और रो वर्सेस वेड के बाद में यूएस के अंदर गर्भपात के कानून काफ़ी सिंप्लीफाई हुए हैं, लिबरल हुए हैं। टू बी प्रिसाइज जो शब्द होना चाहिए यहाँ पर, लिबरल कानून का इंटरप्रिटेशन हुआ है और ऐसे में महिलाओं को ज़्यादा अधिकार मिले हैं गर्भपात कराने के लिए। याद रखिए कि इंसान में जो गर्भस्थ शिशु है वो 40 हफ्तों तक माँ की कोख में रहता है, यूट्रस में रहता है और उसकी वायबिलिटी यानी कि कब वो बाहर जिंदा रह सकता है वो मानी जाती है लगभग 28 हफ्तों पर, 7 महीने। कभी-कभी कुछ केसेस में वो 24 हफ्ते भी मानी जाती है, लेकिन 24 वीक्स पर सर्वाइवल के चांस थोड़े कम हो जाते हैं। 28 वीक्स पर सर्वाइवल के चांस अच्छे खासे हो जाते हैं with of course artificial aid, hospital settings etcetera में। भारत की अगर हम बात करें तो यहाँ पर गर्भपात का कानून 1860 के आईपीसी में शामिल किया गया था और तब प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करना यानी गर्भपात कराना पूरी तरह से ऑफेंस था, चाहे कभी भी करवाओ, इट्स अ क्रिमिनल ऑफेंस। आज़ादी के बाद इस कानून में थोड़े बदलाव किए गए। 1971 में एमटीपी एक्ट आता है, medical termination of pregnancy act, और इसमें डॉक्टर्स को कुछ कंडीशंस में गर्भपात करवाने की अनुमति दी गई और वो किस पर बेस्ड था? भारत में फीटल हेल्थ और प्रेग्नेंट महिला को कितना रिस्क है, इन दो फैक्टर्स के बेसिस पर। 2020 में इस कानून में कुछ बदलाव किए गए थे जिस पर मैंने एक स्पेशल lecture बना रखा है, प्लीज़ इसे देखिए। यहाँ पर मैंने डिटेल में भारत का जो कानून है और क्या बदलाव हुए हैं 2020 में वो डिस्कस किए हैं। 2021 और 22 के यूपीएससी एग्जाम के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ना केवल प्रीलिम्स बल्कि मेंस के लिए। अब आ जाते हैं हम अमेरिका के इस कानून पर। तो देखो, टेक्सास राज्य जो है ये हिस्टोरिकली एक कंजर्वेटिव राज्य रहा है, रूढ़िवादी लोग यहाँ पर रहते थे और मोस्टली यहाँ रिपब्लिकन सरकार बनती है। तो रिपब्लिकन पार्टी अमेरिका में थोड़ी सी कंजर्वेटिव मानी जाती है, ओके। तो यहाँ पर जो रिपब्लिकन पार्टी है या रिपब्लिकन गवर्नर है, उन्होंने एक नया कानून बनवाया और राज्य का ये कानून कहता है कि कोई भी गर्भपात नहीं कराया जा सकता अगर बच्चे की हार्ट बीट डिटेक्ट हो सकती है। तो अगर डॉक्टर को कहीं पर भी गर्भस्थ शिशु की हार्ट बीट सुनाई दे या फिर वो डिटेक्ट हो किसी भी मशीन से, तो उसके बाद वो बच्चा वायबल माना जाएगा। तो ये तो केवल छः हफ्ते पर ही हो जाता है, सिक्स वीक्स में ही बच्चे की दिल की एक्टिविटी है वो शुरू हो जाती है। वायबिलिटी क्या मानी जाती है? चौबीस हफ्ते से अट्ठाईस हफ्ते के बीच में। और रो वर्सेस वेड ने भी यही कहा था कि वायबिलिटी जो है वो मेन क्राइटेरिया होगा, लेकिन टेक्सास के इस कानून ने कहा है कि गर्भस्थ शिशु के दिल की धड़कन को बेसिस माना जाएगा, ना कि वायबिलिटी को। तो ये कानून बहुत ही स्ट्रिक्ट है और एक तरह से स्टेप बैक माना जा रहा है। रो वर्सेस वेड से भी ये पीछे ले गया है अमेरिका में गर्भवती महिलाओं के अधिकार को। रो वर्सेस वेड के बाद भी 12 राज्यों ने और स्ट्रिक्ट कानून लागू करने की कोशिश करी थी, लेकिन 12 के 12 राज्यों के कानून को Supreme Court ने ब्लॉक कर दिया था, Supreme Court ने उन्हें स्ट्राइक डाउन कर दिया था। कुछ ऐसी ही उम्मीद यहां पर भी करी जा रही थी, लेकिन यहां पर Supreme Court ने इसे स्ट्राइक डाउन नहीं किया। अब अमेरिकी संविधान में जुडिशियल रिव्यू का जो पावर है वो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ पर बेस्ड है। इसका मतलब क्या है कि अमेरिकी संविधान ये कहता है कि जहां नागरिकों के अधिकार की रक्षा की बात हो रही है, वहां पर अदालतें ये देखेगी कि क्या जो कानून है अदालत में आया है जिस पर निर्णय देना है, क्या वो जनता के लिए ठीक है, इज इट अनफेयर, क्या वो लोगों के लिए सही नहीं है, अनजस्ट है, अनरीजनेबल है। अगर ये तीनों ही क्राइटेरिया पर वो कानून खरा नहीं उतरता तो उसे स्ट्राइक डाउन कर दिया जाएगा। तो ये पावर यूएस में रहा है और यूएस की जुडिशरी या जुरिस्प्रूडेंस इसी कारण से थोड़ी सी भारत से अलग है। भारत में क्या होता है, प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ। तो भारत में कानून को केवल तभी नकारा जा सकता है जब वो असंवैधानिक हो, अनकॉन्स्टिट्यूशनल। India में जुडिशरी ये नहीं देखती कि वो जनता के लिए ठीक है या एक इंडिविजुअल नागरिक के लिए ठीक है या नहीं, बस ये देखा जाएगा कि क्या वो असंवैधानिक है। अगर संविधान के खिलाफ है, फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ है, तो उस कानून को स्ट्राइक डाउन किया जा सकता है। कोर्ट ये नहीं देख सकती कि क्या कानून फेयर है, क्या कानून रीजनेबल है। ये अधिकार भारत की जुरिस्प्रूडेंस में नहीं है, लेकिन अमेरिका में ये अधिकार है। यही कारण है कि भारत में उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय देश में कानून की रक्षा करते हैं। They are the protector of the laws. ये कानून बनाते नहीं है। लॉ मेकिंग बॉडी क्या है हमारे यहाँ? लेजिस्लेचर, पार्लियामेंट। हालांकि यहाँ पर भी असंवैधानिक कानून को स्ट्राइक डाउन किया जा सकता है, लेकिन केवल यही क्राइटेरिया होगा। नागरिक के प्रति वो फेयर, जस्ट, ये सब बातें भारत में नहीं देखी जाएगी। अब US Supreme Court ने टेक्सास राज्य के इस कानून को फाइव फोर के जजमेंट से अपहोल्ड किया है, यानी कि चार जज टेक्सास के कानून से सहमत नहीं थे, लेकिन पांच जज सहमत थे। तो नौ जज होते हैं US Supreme Court में, तो आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल बेयर मिनिमम जो मेजॉरिटी हो सकती है वैसा फैसला आया है। It means the Supreme Court bench itself is divided, और पूरा देश इस बात पर डिवाइड हो रहा है। राष्ट्रपति जो बाइडन ने साफ तौर पर Supreme Court की निंदा करी है। उन्होंने कहा है कि ये महिलाओं के अधिकारों पर एक बहुत बड़ा हमला है। It is an unprecedented assault on women's right, और ये तक कह दिया कि इसके कारण कॉन्स्टिट्यूशनल केओस हो सकता है। इस तरह की बातें यूएस में अभी चल रही हैं। तो यूएस के Supreme Court ने ऐसा निर्णय दिया क्यों? देखो, इसके पीछे रीजन है पिछले राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप। तो डोनाल्ड ट्रंप ने Supreme Court में तीन नए न्यायाधीशों को अपॉइंट किया था। यूएस का Supreme Court काफ़ी इंटरेस्टिंग है इस मामले में कि वहां पर कोई रिटायरमेंट एज नहीं होती। एक बार अगर आप Supreme Court जज बन जाते हैं तो जब तक आपकी डेथ नहीं हो जाती या आप पूरी तरह से काम करने के लायक नहीं रहते due to any health reason, तब तक आप Supreme Court जज बने रहेंगे। तो एक बार अगर कोई Supreme Court बेंच पर बैठ गया तो फिर वो रिटायर नहीं होता है। अगर वो नब्बे सौ साल जितने साल भी जिएगा, ही और she will be a Supreme Court जज। अब डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल में एक अजीब सा संयोग बना था कि चार साल के अंदर तीन न्यायाधीश की पोजीशंस खाली हो गई थी। आमतौर पर किसी भी राष्ट्रपति को इतने न्यायाधीश अपॉइंट करने का मौका ही नहीं मिलता। मैक्सिमम एक या दो पोजीशंस कभी खाली होती हैं और वो प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप को तीन जस्टिसेस अपॉइंट करने का मौका मिला और तीनों ही जस्टिसेस जो डोनाल्ड ट्रंप ने अपॉइंट किए थे वो कंजर्वेटिव्स थे और इसीलिए आज के समय में US supreme court कंजर्वेटिव माना जाता है, क्योंकि यहाँ पर छह जज कंजर्वेटिव हैं और तीन लिबरल हैं। अब ये कैसे डिसाइड होता है कि वो कंजर्वेटिव हैं या लिबरल हैं? तो देखो, उनके पुराने जजमेंट्स देखे जाते हैं, जब उन्होंने लोअर कोर्ट्स में जो जजमेंट दिए थे वहां पर उनका क्या निर्णय था, उसके बेस पर ये डिसाइड किया जाता है कि कौन न्यायाधीश कितना कंजर्वेटिव है। तो आज की तारीख में United States Supreme Court six to three से कंजर्वेटिव है, और वो इसीलिए है क्योंकि इन छः में से तीन जज तो डोनाल्ड ट्रंप ने अपॉइंट किए थे। वैसे ये हर राष्ट्रपति कोशिश करता है कि जब भी हो सके वो Supreme Court के बेंच को कंजर्वेटिव या लिबरल अपने पार्टी के अनुसार उसको स्टैक कर सके, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने तीन अपॉइंट किए थे तो डेफिनेटली वो पूरी बेंच कंजर्वेटिव हो गई। कई प्रेसिडेंट जो हैं वो उसको न्यूट्रल रखने की भी कोशिश करते हैं, कंजर्वेटिव लिबरल का बैलेंस भी रखते हैं। ट्रंप के कार्यकाल में एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये करी थी ट्रंप ने कि 53 जजेस जो सेकेंड लेवल के कोर्ट्स होते हैं, फेडरल अपील्स कोर्ट, इसमें अपॉइंट किए थे। अगर आप कंपेयर करोगे तो बराक ओबामा का आठ साल का दो कार्यकाल जो थे उसमें इन्होंने पचपन फिफ्टी फाइव जजेस अपॉइंट किए, ट्रंप ने चार साल में फिफ्टी थ्री अपॉइंट कर दिए। और ये सारे कोर्ट अपॉइंटमेंट्स फॉर लाइफ होते हैं। अब इनसे क्या होता है कि देश के जितने भी सेकंड लेवल के कोर्ट्स हैं, यानी कि जो फेडरल अपील कोर्ट है जहां पर राज्यों की अपील्स आती हैं, इन सब में एक आइडियोलॉजिकल फ्लिप हो गया। फ्लिप यानी कि ये पलट गए, अगर कोई लिबरल बेंच थी तो वो कंजर्वेटिव बेंच बन गई because of Donald Trump's appointments. और ये सारी जो अदालतें हैं, फेडरल अपील्स कोर्ट या Supreme Court, इनमें बहुत ही इंपॉर्टेंट निर्णय पहुंचते हैं, जैसे कि abortion rights, gay rights, death penalty, business disputes, important कानून, एम्प्लॉयमेंट लॉ, एनवायरमेंटल कानून, ये सभी इन अदालतों तक पहुंचते हैं। और अगर अदालत कंजर्वेटिव या लिबरल अप्रोच की है तो उसके अनुसार ही निर्णय आएगा। ये एक तरह से पहले से सबको पता होता है। अब Supreme Court के द्वारा दिया गया ये फैसला देश के सेक्युलरिज्म के भी खिलाफ है। कैसे? देखिए, यूएस में बहुत सारे माइनॉरिटी रिलीजियस ग्रुप्स हैं जिसमें हिंदुइज्म, इस्लाम और बहुत से अन्य धर्म भी शामिल हैं। लेकिन ये जो बिलीफ है कि बच्चा माँ की कोख में जाते ही जीवित माना जाता है, उसे एक इंसान माना जाए, ये मेनली क्रिश्चियनिटी की बिलीफ है। तो क्रिश्चियन बिलीफ्स को यहाँ पर अदालत ने कानून के रूप में एक तरह से उसको ओके कर दिया, उस, उस पर ठप्पा लगा दिया है। तो क्रिश्चियन बिलीफ्स ये हैं कि भगवान के कारण जीवन आता है इस दुनिया में, और जो भी जीवन है वो आता भी भगवान के कारण है, जाता भी भगवान के कारण है, तो उसको मारने का, एक कोख में पल रहे बच्चे को मारने का अधिकार इंसान को नहीं है। ये क्रिश्चियन बिलीफ्स होती है। इसीलिए आप देखेंगे कि जितने भी ट्रेडिशनल कंजर्वेटिव क्रिश्चियन कंट्रीज़ हैं वहाँ पर गर्भपात अलाउड ही नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल फिलीपींस, आयरलैंड जैसे देशों में ये बहुत ही बड़ा मुद्दा है वहाँ की पॉलिटिक्स में। तो इसीलिए अमेरिका में भी जब किसी एक राज्य में इस तरह का कानून पास हुआ है तो लोग काफ़ी हैरत में हैं कि देश में सेक्युलरिज्म को साइड में रखते हुए इस तरह का कानून बनाया गया है। और टेक्सास में याद रखिए कि बहुत सारे नॉन क्रिश्चियन लोग भी रहते हैं, ऐसा नहीं कि केवल क्रिश्चियन ही रहते हैं। तो जो नॉन क्रिश्चियन नागरिक हैं, अब उन्हें भी क्रिश्चियन बिलीफ्स के अनुसार, वो भी कंजर्वेटिव क्रिश्चियन बिलीफ्स के अनुसार अपना जीवन जीना पड़ेगा, और इसके कारण देश की सेक्युलर polity के ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं। तो एक ये कार्टून था जो मैंने देखा न्यूज़ में, which was very amusing.
अफगानिस्तान से रेफ्यूजी यहाँ पर अमेरिका आ रहे हैं और ये अमेरिका आकर पूछते हैं कि क्या यहाँ पर महिलाओं को सारे अधिकार मिलेंगे, तो यहाँ पर अंकल सैम यानी कि अमेरिका को रिप्रेजेंट जो करते हैं वो कहते हैं कि जी हाँ, एक्सेप्ट इन टेक्सास। टेक्सास राज्य के अलावा आपको महिलाओं के अधिकार सभी जगह मिलेंगे, क्योंकि महिलाओं ने भी इस पर बहुत आपत्ति उठाई है। ये ना केवल सेक्युलरिज्म और रिलीजियस माइनॉरिटीज़ के अगेंस्ट है, बल्कि विमेंस राइट्स के भी खिलाफ है, महिला अधिकारों के भी खिलाफ है, क्योंकि दिल की धड़कन जब आती है सिक्स वीक्स पर, उस समय कई महिलाओं को पता ही नहीं होता है कि वे प्रेग्नेंट हैं। तो जब महिला को पता ही नहीं है कि वो गर्भवती है, उसके पहले ही उसका गर्भपात कराने का अधिकार उससे यहाँ पर छीन लिया जाएगा। तो महिला को कोई अधिकार नहीं है उसकी अपनी शरीर पर, अपनी रिप्रोडक्टिव राइट्स पर। और एक और बहुत ही अजीब सा प्रावधान इस कानून में ये रखा गया है कि मान लीजिए छः हफ्ते के बाद, यानी कि हार्ट बीट डिटेक्ट होने के बाद कोई भी व्यक्ति किसी गर्भवती महिला को गर्भपात कराने में मदद भी करता है, उसकी किसी भी रूप में हेल्प करता है, not just medical professional, doctor nurses नहीं, बल्कि अगर आप एक दोस्त हैं और दोस्त के रूप में अगर आप उस महिला के साथ हॉस्पिटल भी जा रहे हैं तो आपके खिलाफ भी केस किया जा सकता है। तो ये तो वैसा हो गया कि आपने कुछ सोचा, आपने किसी की हेल्प करी नहीं करी, हॉस्पिटल तक गए भी नहीं, तो भी आपके खिलाफ केस किया जा सकता है। So it is a very draconian law, और यहाँ पर जुर्म होने से पहले ही किसी व्यक्ति को सजा दी जा सकती है, उस तरह के प्रावधान इस कानून में रखे गए हैं। तो ना केवल सेक्युलरिज्म बल्कि विमेंस राइट और जो कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी है उसके अनुसार भी ये लॉ चैलेंज होगा। और Supreme Court ने एक बार तो इसको अपहोल्ड कर दिया है, तो अब देखते हैं कि अमेरिका में इसको लेकर क्या होने वाला है। I am sure आने वाले एक या दो हफ्तों में ये मामला यूएस पॉलिटिक्स में बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और देखो, यूएस पॉलिटिक्स में जो भी कॉन्स्टिट्यूशन में होता है वो कहीं ना कहीं भारत से भी थोड़ा सा लिंक्ड होता है, क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कई चीज़ें समान हैं, जो डिफरेंसेज हैं वो आपको मालूम होने चाहिए, और इस तरह से आपको क्वेश्चंस मेन्स में भी पूछे जा सकते हैं। So be prepared for that. अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, इसे शेयर करें दोस्तों के साथ, खास करके जो यूपीएससी एस्पिरेंट्स हैं, ताकि उनको भी मालूम चले कि इस तरह का क्वालिटी कंटेंट pathfinder पर आ रहा है। अगर आपको वीडियो में कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो कमेंट्स में आप बताइए क्या दिक्कत है आपको। Constructive criticism is always welcome. अच्छा लगा तो भी कमेंट्स में बताइए। सो, आज ये lecture हम यहीं समाप्त करेंगे, लेकिन अगर आप एक यूपीएससी एस्पिरेंट हैं तो अगले एक मिनट आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, इसे ज़रूर देखिए। देखिए, देश की बेस्ट फैकल्टीज, चाहे वो ऑफलाइन इंस्टीट्यूट्स के हों या ऑनलाइन इंस्टीट्यूट्स के, वो सभी अब Unacademy पर पढ़ा रहे हैं। और इन टीचर्स से अगर आप लाइव पढ़ना चाहते हैं तो Unacademy ऐप को इंस्टॉल कीजिए। यहाँ पर बहुत सारी Special Classes होती हैं। इन स्पेशल क्लास में आपको फ्री में बहुत सारा कंटेंट मिलेगा। फ्री कंटेंट के अलावा एक पेड सब्सक्रिप्शन भी है हमारा, जिसको हम आइकॉनिक या प्लस कहते हैं। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में एक बेनिफिट ये है कि आपको एक मेंटोर के द्वारा पर्सनल गाइडेंस दी जाएगी। जो भी सब्सक्रिप्शन आप लेना चाहें, चाहे वन ईयर का हो, टू ईयर का हो, उसमें आपको टेन परसेंट फ्लैट डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप महिपाल रेफरल कोड इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक साल का कोर्स लेते हैं तो वो आपको फिफ्टी थाउजेंड नहीं बल्कि forty four thousand five hundred का पड़ेगा अगर आपने ये कोड इस्तेमाल कर लिया।
22 और 23 के UPSC एस्पिरेंट्स के लिए हमने एक डिटेल्ड प्लान बना दिया है। पूरा टाइम टेबल, दो साल का टाइम टेबल आपके लिए अवेलेबल है। कौन से टीचर्स, कौन सी क्लासेस, क्या सब्जेक्ट पढ़ाएंगे, वो सब आप देख सकते हैं ऐप पर या वेबसाइट पर जाकर। तो यहाँ पर उसका ब्रीफली आउटलाइन एक दिया गया है 23 बैच के लिए। ऑप्शनल के कोर्सेज भी हमारे प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल हैं और अभी एक थ्री इन वन ऑफर चल रहा है जिसमें अगर आप वन ईयर का कोर्स लेते हैं तो उसमें आपको किताबें फ्री में मिलेंगी, ई एम आई ऑप्शन पर आप कोर्स को अवेल कर सकते हैं और एक स्पेशल टू मंथ सब्सक्रिप्शन हमने चालू किया है प्रीलिम्स 2021 के एस्पिरेंट्स के लिए। यहाँ पर अगर आपका कोई सब्जेक्ट कमज़ोर है तो उसको आप कवर करके मजबूत कर सकते हैं। Mission A I R one prelims batch start हो रहा है, हो चुका है फर्स्ट सितंबर से, सिक्स सितंबर ऑनवर्ड, जिसमें मेरी भी क्लासेस आने वाली हैं। मैं आपको एम सी क्यूज़ प्रिपेयर कराऊंगा। This is a plus platform course. तीन फ्री टेस्ट सीरीज हैं, इनका फ़ायदा उठाइए। जहां पर भी अगर अनलॉक कोड मांगा जाता है, use this code. Test series में अच्छा परफॉर्म करोगे तो कॉम्बैट में बढ़िया रैंक आएगी। इससे आप सब्सक्रिप्शंस फ्री में अवेल कर सकते हो, scholarships के साथ अवेल कर सकते हो। याद रखिए, रविवार को ग्यारह बजे हर संडे कॉम्बैट होता है। Thank you very much for watching this. Have a great day.